नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। मुफ्त वैक्सीन नीति, बीजेपी का दावा कि नीति ऐतिहासिक, मगर तथ्य कुछ और। हमारी दूसरी खबर बिहार से, बाढ़ से बेघर हुए लोग हाईवे पर रहने को मजबूर। बेतहाशा महँगाई के खिलाफ वाम दलों का विरोध पखवाड़ा, मोदी सरकार के पुतले जले। मध्य प्रदेश, बीज की कालाबाजारी, माकपा ने कहा सरकार के संरक्षण में दोहरी लूट का शिकार हो रहे किसान। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। भारत में इक्यानवेवें दिन पचास हजार से कम नए मामले। देश भर में 21 जून से मुफ्त टीकाकरण की शुरुआत हो गई है। 7 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किए गए ऐलान के तहत अब 18 साल के ऊपर के हर व्यक्ति को मुफ्त टीका लगेगा और इसके लिए कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत भी नहीं होगी। कल देश में रिकॉर्ड 85 लाख टीके लगाए गए, लेकिन साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी मोदी सरकार वैक्सीन नीति को ऐतिहासिक बताकर मुफ्त वैक्सीन देने को बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रही है। वहाँ हकीकत यह है कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के तहत हर तरह के टीके हमेशा से ही मुफ्त मिल रहे हैं। भारत में इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम 1978 में स्वास्थ्य मंत्रालय ने शुरू किया था, जिसके बाद 1985 में इसका संशोधन कर इसे यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का नाम दिया गया। इसके तहत भारत सरकार देश के हर जिले को कवर करते हुए दुनिया के सबसे बड़े स्वास्थ्य प्रोग्राम में से एक को चलाती है। इस प्रोग्राम के तहत सरकार जनता को कई तरह के टीके मुहैया कराने का काम करती है। आपको बता दें कि केंद्र द्वारा यह फैसला करीब 2 महीने तक आलोचना झेलने के बाद लिया गया। केंद्र की वैक्सीन नीति का विपक्षी दलों ने लगातार विरोध किया था और वैक्सीन की दो कीमतों की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने भी लगातार सवाल खड़ा किए थे। बिहार में इस साल आई बाढ़ से सबसे बुरी तरह से चंपारण के दोनों हिस्से प्रभावित हुए हैं। बाढ़ की वजह से बेघर हुए हजारों लोगों में महिलाएँ, बच्चे, बुजुर्ग शामिल हैं। इन लोगों को मजबूरी में नदियों के बांध और राष्ट्रीय राजमार्गों पर रहना पड़ रहा है। बाढ़ से करीब 250 गांव खत्म हो गए हैं। विस्थापित हुए लोगों ने खुद को ढकने के लिए काली पन्नियों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। लोगों का कहना है कि सरकार ने उनकी अब तक कोई मदद नहीं की है। लोगों के पास बिजली, भोजन, पानी, शौचालय की सुविधा नहीं है। लोगों ने बताया कि वह रातों में अंधेरे में रह रहे हैं, जिससे जहरीले सांपों का भी खतरा बना हुआ है। ये सब लोग गंडक नदी के चंपारण में बने बांध पर रहने को मजबूर हैं। कोविड महामारी आपदा से करा रही जनता पर लगातार कमर तोड़ महँगाई थोपे जाने के खिलाफ देश के वामपंथी दलों द्वारा 16 जून से शुरू किए गए राष्ट्रव्यापी महँगाई विरोधी पखवाड़ा के तहत झारखंड और बिहार, बिहार के विभिन्न जिला मुख्यालयों का और इलाकों में भी आक्रोश प्रदर्शित किया गया।
राज्य के वाम दलों द्वारा जारी संयुक्त प्रेस बयान में कहा गया कि एक ओर चावल, दाल, खाद्य तेल व सब्जी समेत सभी खाद्य वस्तुओं की कीमतों में पाँच गुना से भी अधिक वृद्धि किए जाने से मध्यम वर्ग तक का घरेलू बजट चरमरा गया है। गांवों से लेकर शहरों के गरीबों में भयावह भूखमरी की स्थिति पैदा हो गई है। तो दूसरी ओर सरकार के संरक्षण में तमाम कालाबाजारी करने वाले इस मौके का खुलकर फायदा उठाकर जनता को धड़ल्ले से लूट रहे हैं। उत्पादकों को उनके उत्पाद का न्यूनतम मूल्य भी नहीं मिल रहा। वहीं महामारी में सभी आवश्यक दवाओं की कालाबाजारी करने वालों पर तत्काल कड़ी कार्रवाई करने की बजाय उन्हें बेलगाम छोड़ दिया गया है। आपको बता दें कि बीजेपी के खिलाफ यह विरोध सिर्फ दो राज्यों तक सीमित नहीं है, बल्कि सरकार की विभिन्न नीतियों का विरोध देश भर में जारी है। राजधानी दिल्ली में ही किसान सात महीने से आंदोलन कर रहे हैं। इसके अलावा महँगाई के खिलाफ जनता और विपक्षी दलों ने यूपी, हरियाणा, पंजाब जैसे कई राज्यों में विरोध प्रदर्शन किए हैं। वाम दलों ने महँगाई के मुद्दे पर सरकार के खिलाफ पंद्रह दिन का मोर्चा खुला हुआ है, जिसके तहत लगातार विरोध प्रदर्शन किए जा रहे हैं। इसी से जुड़ी हुई खबर मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश के अधिकांश जिलों में मानसून ने दस्तक दे दी है और किसान खरीफ की फसल की बोवनी के लिए जुटा हुआ है। तब सरकार की ओर से सरकारी और सरकारी बीज केंद्रों पर पर्याप्त मात्रा में बीज उपलब्ध न करवाकर किसानों को निजी कंपनियों के मिलने मिलने वाले नकली बीजों से लूटने के लिए छोड़ दिया गया है। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के राज्य सचिव जसविंदर सिंह ने प्रदेश में खरीफ के मौसम की प्रमुख फसलों में हो रही कालाबाजारी का हवाला देते हुए कहा कि कालाबाजारियों को सरकार के संरक्षण से किसानों को तेहरी मार पड़ रही है। पहला तो यह कि सरकार ने बीज पर मिलने वाली सब्सिडी को बिना बढ़ाए बीज की दरों में वृद्धि की है। वैसे ही बीज खरीद समय किसानों को बीज की पूरी कीमत चुकानी होती है। सब्सिडी उसके बाद ही किसान के खाते में पहुँचती है। प्रदेश में बोई जाने वाली प्रमुख फसलों में सरकार ने सोयाबीन के बीज पर आठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल, मूंगफली के बीज पर पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल, मूंग के बीज पर एक डेढ़ सौ रुपये प्रति क्विंटल, अरहर के बीज में ढाई सौ रुपये प्रति क्विंटल और तिल्ली के बीज में पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से वृद्धि की है। और आखिर में भारत में इक्यानवे दिन बाद बीते 24 घंटों में कोविड 19 के 50,000 से कम यानी बयालीस लाख छह सौ चालीस नए मामले सामने आए हैं, जिन्हें मिलाकर देश में कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो करोड़ निन्यानवे लाख सतहत्तर हजार आठ सौ इकसठ हो गई है। वहीं उन्यासवें दिन बाद उपचाराधीन मरीजों की संख्या सात लाख से कम हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से मंगलवार को जारी किए गए अध्ययन आंकड़ों के अनुसार देश में एक हज़ार एक सौ सड़सठ और लोगों की संक्रमण से मौत के बाद मृतक संख्या बढ़कर तीन लाख नवासी हजार तीन सौ दो हो गई है। देश में अड़सठ दिन बाद संक्रमण से मौत के इतने कम मामले सामने आए हैं। मंत्रालय की ओर से सुबह सात बजे जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोविड 19 रोधी टीके की सर्वाधिक छियासी दशमलव एक छह लाख खुराक लोगों को दी गई है। देश में अभी तक टीके की कुल अट्ठाईस दशमलव आठ सात करोड़ खुराक लोगों को दी जा चुकी है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी ज़रूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।